Hello students, welcome back to our YouTube channel R N study success point. तो हेलो बच्चों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel R N study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। और स्टूडेंट्स, इन दिस वीडियो हम लोग पढ़ने वाले class 8 का सोशल साइंस का worksheet नंबर 3, class 8 का सोशल साइंस का worksheet नंबर 3 पढ़ने वाले। और ये जो टॉपिक है coming of European company to India, यानी कि जो भी यूरोपियन कंपनी था वो इंडिया आया, इसको लेकर के कुछ टॉपिक्स हमें पढ़ना। ठीक है, पहले हम जो टॉपिक्स ये दिया गया उसको समझेंगे, फिर उसमें जो क्वेश्चन है उसे भी समझने का कोशिश करेंगे। ये है from the 1680 there started a craze for printed Indian cotton textile in England and European mainly for their executor floral design, fine exi-, fine textures and relative cheapness. ये बोला कि 1680 से ही ये क्रेज चल गया था, मतलब एक हो गया था इंडियन कॉटन टेक्सटाइल का, भारत का जो सूती था उसका कपड़े को इंडिया में, इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा डिमांड हो गया था। क्यों? इसका कारण ये था कि एक तो बहुत ज़्यादा इसमें क्या था, डिजाइनिंग था, फाइन टेक्सचर था, एकदम मुल्क का होता था, अच्छा होता था और सस्ता भी होता था। इस वजह से रिच पीपल ऑफ इंग्लैंड, यहाँ तो बड़े बड़े राज जो लोग थे, यहाँ तक जो रानी थी including the queen herself wore cloth of Indian fabric, ये भी कपड़ा जो पहनते थे, जो भारतीय जो कपड़ा होता था वहाँ से आया वही पहनते थे। However Indian textile continue to dominate world trade till the end of eighteen century. और यही कारण था कि पूरे 18वीं शताब्दी तक भारत से जो भारत का जो कपड़ा था पूरे धीरे धीरे जो क्या था पूरे वर्ल्ड में ट्रेड व्यापार में फैल गया। यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी, बहुत सारे यूरोपियन कंपनी था जैसे the Dutch, the French and the British, ये सारे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाए फ्रॉसिंग द ट्रेड व्यापार करके। But how did they manage to earn such a huge profit, अब वो कैसे इस जो इतना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा था वो कैसे मैनेज कर पा रहे थे इसके बारे में। तो you have remember the chapter a shirt in a market, आपको याद होगा एक चैप्टर पढ़ेंगे a shirt in market of your social and political life books previous class में आप पढ़े थे, इन विच जिसमें आप लोग लर्न किए थे how the export and the trader earn profit, कैसे वो एक्सपोर्टर जो होते हैं, एक्सपोर्टर मतलब होते हैं क्या, ठीक है, जो बेचते हो कैसे प्रॉफिट कमाते हैं, उसी को हम लोग रिवीजन करना है यहाँ पे फिर से। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमें बताया गया है कि number of shirt are display in a large cloth, एक बड़े कपड़े पे क्या है शर्ट्स का वो डिस्प्ले कर रखा है यूनाइटेड स्टेट में। प्राइस जो है कितना है, आर एस 26 डॉलर, लगभग 1200 रुपये के बराबर है ये। और ये डायग्राम बताना है, मार्जिन को फिल करना है। The businessman United purchase the shirt from the garment exporter, जो एक्सपोर्ट करते हैं यहाँ पे बेचने वाला है दिल्ली में, उससे कितने में खरीद रहा है, देखो परचेज 200। तो यहाँ पे आप लोग क्या लिखोगे, टू हंड्रेड क्या लिखोगे students, two hundred. And then sent R S, और वो एडवर्टाइजिंग पे कितना करता है देखो, आर एस थ्री हंड्रेड। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, थ्री हंड्रेड ऑन एडवर्टाइजिंग। समझ में आ रहा है ना, पहले टू हंड्रेड फिर three hundred. And R S पर ऑन स्टोरेज, स्टोरेज के लिए कितना देता है, सौ रुपये, हंड्रेड रुपीज़ कहाँ दिया, स्टोरेज पे दिया, ठीक है। And then this person is R S six hundred, दस द कॉस्ट जो है वो कितना था, six hundred, fire he sell the shirt for R S twelve hundred, ठीक है। अब इसे टोटल कॉस्ट कितना पड़ गया बच्चों, टोटल कॉस्ट कितना पड़ गया देखो, तीन दो पाँच सौ एक छः सौ का पड़ गया, छः सौ का पड़ा लेकिन उसे बेचा बारह सौ में, तो इसका प्रॉफिट कितना का हुआ, प्रॉफिट हुआ सिक्स हंड्रेड का। देख रहे हैं एक शर्ट पे सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट हो रहा है। It was able to sell a large number of shirt will the profit higher, इसलिए ज़्यादा शर्ट बेचेगा, छः सौ एक शर्ट पे प्रॉफिट हो रहा है, ये हज़ार दो हज़ार शर्ट बेचेगा कितना प्रॉफिट हो गया, ठीक है। आ रहा समझ में? तो आई होप कि देखो ये चीज़ समझ में आ गया कि कैसे था ये, ठीक है। आप चाहो तो इसे क्वेश्चन ये उतार के फिर ये फिल इन द ब्लैंक्स कर देना। इसको हम इसी में कर दिए क्योंकि ज़्यादा था नहीं इसलिए हम नीचे लिखे नहीं है। Two hundred, three hundred, hundred, six hundred है, ठीक है। इसी तरह से अब एक हमें क्वेश्चन दे रखा है, आपको हमें बताना है कि क्या है। क्वेश्चन दे रखा है कि जो गारमेंट एक्सपोर्टर है दिल्ली में, वो शर्ट बेचते टू हंड्रेड पर पीसेस, जो एक शर्ट बेचता है दो सौ पर पीस पे, और the cloth and other raw material cost seventy per shirt, एक शर्ट पे रॉ मटेरियल और कॉस्ट का सेवेंटी रुपीज़ पड़ेगा, ठीक है। और वर्कर वेजेज उस पर पंद्रह रुपये पड़ रहा था, ठीक है। और the cost of running his office came, और उसका पंद्रह पंद्रह रुपये पर शर्ट उसे कॉपी आने में पड़ रहा है। तो टोटल कॉस्ट कितना हो गया, टोटल कॉस्ट यानी कि टोटल सीपी उसे खरीदने में हम मान लें टोटल पैसे कितना पड़ गया, फिफ्टीन और फिफ्टीन थर्टी, यानी कि आर एस हंड्रेड रुपीज़ कितना हो गया, आर एस हंड्रेड रुपीज़। और बेच रहा था कितने में, सी पी तो आर एस हंड्रेड रुपीज़ हो गया, और एस पी कितना है, two hundred rupees, R S two hundred rupees, ठीक है। तो उसे प्रॉफिट का कितने का होगा बच्चों, तो प्रॉफिट कितने का होगा, देखो हम ऊपर लिख देते हैं, आप लोग देख लेना। Profit, profit is equal to क्या आता है student, S P minus C P, मतलब टू हंड्रेड माइनस वन हंड्रेड, यानी कि उसे सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है एक शर्ट पे। कितने का प्रॉफिट हो रहा है, हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है। कैलकुलेट द प्रॉफिट शर्ट तो कर लोगे ना, कर लोगे आप या नहीं कर लोगे बताना, देखो पहले, ठीक है।
पहले आप लोग, पहले आप लोग ये चीज़ लिखना है, ठीक है, पहले आप लोग ये लिखोगे, ठीक है, फिर ये लिखना ऊपर का, ठीक है। तो I hope देखो समझ में आ रहा है। पहले आप लोग टोटल सीपी निकाल लेना, तो टोटल सीपी है seventy plus fifteen plus fifteen कर लेना, वन हंड्रेड आ गया, लिख देना। और उसके बाद एसपी लिखना कि बेच रहा है कितने में, तो उसे बेच रहा था कितने में, टू हंड्रेड में, ठीक है। तो सीपी हंड्रेड रुपीज़ हो गया, सेलिंग प्राइस टू हंड्रेड हो गया, तो प्रॉफिट क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, तो two hundred minus one hundred, तो आर एस वन हंड्रेड आ गया। ओके स्टूडेंट्स, I hope कि देखो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अगला जो क्वेश्चन था स्टूडेंट्स वो था एक्सपोर्टर मतलब होता है जो those trader who sell goods to other country, जो ट्रेडर एक देश से दूसरे देश अपना माल बेचते हैं वो एक्सपोर्टर होता है। और इम्पोर्टर होता है those who buy goods from, जो दूसरे देश से माल खरीदता है, सामान को खरीदता है। तो इसमें आइडेंटिफाई करना है कॉटन टेक्सटाइल इंडिया और इंग्लैंड के बीच में कौन था इम्पोर्टर और एक्सपोर्टर। तो इंडिया जो है वो क्या होगा, इंडिया जो है वो एक्सपोर्टर होगा क्योंकि वो दूसरे देश को बेच रहा था, और इंग्लैंड जो है वो क्या होगा यहाँ पे इम्पोर्टर होगा। तो वही चीज़ हम नीचे लिख रखे, यहाँ पे आप लोग लिख लेना कि India exporter, England importer. Okay students, I hope कि देखो आप लोग कर लोगे। अगला जो क्वेश्चन था, what are the reason for the tremendous demand of the Indian textile till Europe eighteen century. लिखोगे the demand, यहाँ से पहले लिख लेना, the tremendous demand of Indian textile till eighteen century are because of executes, फिर यहाँ से कहाँ से execute floral design texture and the relative cheapness, ठीक है, फॉर द बस। तो यही चीज़ को हम थोड़ा अच्छे से और बना के इजी लैंग्वेज में हम लिख रखे हैं, यहाँ से आप लोग ये आंसर भी लिख सकते हो कि Indian cotton fabric were a great demand in England and Europe by the end of eighteen century due to attractive flower leaf fine, मतलब वहाँ पे जो बोलर लिखा था ना उसके लिए हम दूसरे वर्ड का यूज करें, एंड अफोर्डेबल प्राइस, और काफ़ी सस्ता प्राइस था इसीलिए। तो आप तो ये लिख सकते हो, वही को हम दूसरा लैंग्वेज लिख रहे हैं, फ्लोरल डिजाइन को हम वहाँ पे लिख रखे हैं, ठीक है, इस तरीके से। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope कि देखो आपको समझ में आ गया होगा आज का जो वर्कशीट था three, worksheet number three social science का, ठीक है। और कुछ भी कमेंट वगैरह करना चाहते हैं, सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।